नमस्कार मित्रों मैं राउल या तुआ आपका देभुमी आई-स अकैडी मैं स्वागत करता हूँ मित्रों मैं आज आपके लेक्याया हूँ इंगलिस का एक बहुत महत्वूर टॉपिक टॉपिक पर चलने से पहले मित्रों मैं आपको बता दूँ अगर आप आज जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं, बताने जा रहा हूं, उससे related question पाना चाहते हैं, exercise पाना चाहते हैं, तो आज ही जाएं, Google Play Store में और डाउनलोड करें, Highway India Messenger एप को डाउनलोड एवं इंस्टॉल करने के पच्छार मित्रों, आप एप में जाकर दे भूमी IS Broadcasting को सर्च मारें, एवं हमारे गुरुप को जोइन करें, आज जिसमें आपन चर्चा करने जा रहा हैं, उस subject का नाम है, subject बर्व एग्रिमेंट, यह इंगलीज का एक बहुत महत्वूर टॉपिक है, मित्रों, मैंने पिछले बार की जो पटवारी की पेपर उठा के देका, उसमे चार से पांच कुस्सन मात subject बर्व एग्रिमेंट टॉपिक से ते हैं, और हर बार का SI का जो पेपर होता है, उसमें चार से पांच कुस्सन सब्जेक्ट बर्व एग्रिमेंट से होते हैं, मित्रों, मैं यह यह नहीं कहता हूँ, मत्प्रेश पटवारी, मत्प्रेश एस SI की सब्जेक्ट बर्व एग्रिमेंट का जो बेटेश रहता है, मित्रों बहुत जाता रहता है, चार से पांच कुस्न आते ही हैं, तो मित्रों इसमें हम देखेंगे कि यह सब्जों मैं लिखे हुए हैं, इनके साथ कौन कौन सी बर्व यूज की जाती है, सिंगूलर या इसके साथ क्या नीड, डेयर, इसके साथ क्या पूर, रिज, इंडियन, हिंदुसिक, एटीसी, इनके साथ क्या-क्या बर्व यूज की जाती है, तो मित्रों यह बहुत जादा मैंत को टॉपिक है, तो इस टॉपिक को मैंने तीन पार्ट में डिसकुस करना है, पहले वीडि इसके साथ क्या पर गुरूप है, उसमें मैं इन चीदों को डिसकुस करने के बाद, इनसे रिलेटिट जो कुसंस आते हैं, एक्सरसाइज भुक, वो मैं उस पे कुसं अपलोड करूँगा, अगर आप इनसे रिलेटिट पढ़ने के बाद कुसं लगाना चाहते हैं, एक्ज वीडियो में चलने से पहले में एक छोटी सी डिसकुस करना चाहते हैं, पहले मैं आपको बताता चाहता हूँ, इस सिंगूलर जो सिंगूलर एक बादचक और एक प्लूरल बहु बचन, यह जो बर्व हैं कौन-कौन सी है, सिंगूलर में आप जो यूज करेंगे, वो इस फ हैज का उप्योग करते हैं, यह आपकी सिंगूलर हुए, इस बाद और हैज, मित्रो प्लूरल में आप इस फॉर्म नहीं लगाते हैं, मात्र जैसे आप एक्जम्प लिख लिखेंगे, इस फॉर्म नहीं लगाएंगे, इस की जगह यहाँ पर आर का प्लियोग होगा, बाद मित्रो सबसे पहले पर डिसकस करते हैं, नाइदर नौर और आइदर और, मित्रो देखते हैं, नाइदर नौर और आइदर और, अगर आपको किसी सेंटेंस में लिखा मिल जाए मित्रो, तो उसका रूल है, इसका रूल है मित्रो, इसमें बर्व का प्रियोग, इसमें जो ब तो इसमें देखते हैं, पहली बार तो यह आपकी हो गई, यह स्टूड़न्ट एक संग्या है, इसमें दूसरी कौनसी है टीचर, तो मित्रो कौनसी के आदार पर करना है, दूसरी वाले के आदार पर बरका उपयोग करना है, तो दूसरी वाले नाउन कौनसी है टीचर, यह से मित्रो फिर एक और आपन एक्जम्पल देखती जो भी नाइदर नौर से दिया गया है इसमें भी सेफ चीज बर पूचिए तो मित्रो इसमें पहली नावन है राम राम और दूसरी है फ्रेंड्स तो हिस फ्रेंड्स में लग उसके दोस्त तो दोस्त बहुत सारे हैं तो यह क् प्रूबर साथ गो आएगा जिसमें पहले बताया था आर आएगा बर आएगा और हैवार अब मित्रो देखते हैं कि बित्र अलोंग बित्र एज बहले एज अगर आपको यह तीनों चीजें किसी सेंटेंस में मिल जाए तो आप बर्व का प्रियोग किस तरीके से करेंगे त कर देखते हैं इसमें बर्व का प्रियोग पहले बाले नाउन के आधार पर किया जाए दन तो इसमें दूसरी वाले आधार पर किया जा रहा थे 1300 आधर आधार न चाहिऑ थे 29 Ministers ये दूसरी होगी तो इसमें प्रयों किसके साथ अपकिया हो पहली वाली ना होते हैं पहली बाल स्किल कसा हो पर ना किसा अपकी के शिए लगता है यह जाता यह जाता है एक Genin अगला देखते हैं काउस अलोंग विद तो यहां पर यह दिया गया है काउस काउस यह फस्ट होगी आपकी और देर मास्टर यह आपकी सेकंड तो मित्रों पहली वाली जो नाव नहीं काउस यह क्या प्लूरल है अगर इसे आपको कोई पूछा जाए माला यह दो दिये जाएंगे तो इसमें से आपको आर्प करना है अगर इन दोनों में से आपको कोई भी चुछ करना पड़ेगा तो बर दना पड़े कुंको यह प्रूलर है तो मैं तो मैंन आपको पहले पता चकाऊ है कि कौन-कौन्सी चीज है प्रूलर है कौन-कौनसी सिंगूलर ए मैं प्रू अगला दिकते राहूल आज बैल आज गौरब और कमिंग तो मित्रो ये पहला ये दूसरा तो मित्रो पहले वाले कादार पर होगा पहली वाले कादार क्या है राहो जाओर क्या है एक वचे ने सिंगूलर तो इसमें एस वाम आएगा ये जाएगा वाज आएगा और है जाएगा मित्रो ये बहुत आसान है आप एक बार में जो कुशन इसके अलावा जो कुशन आपको बुक में है वो आप जिरूर लगाईए इस से लिडिटर और इस से लिडिटर कुशन में अभी एक्ससाइज में आपको देख भूमी आई-स बोड़काश्टिक जो हमारा गुरुप है जैसे बन ये ओफ लगाए तो बन और माईemy िनकी पहली है और ये दूसरी है जैनलाव बन एक क्या सिंगुलर है तो इसले है बाज है और त पहली वाल की आदार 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 की आद Uncountable, Ungnit noun होगी, तो पूरी English में, अगर कहीं आपको Uncountable, Ungnit संग्या दी गई है, तो पूरी English में उससे Singular माना जाएगा, जैसे Butter, Butter को आप Counter लिगण सकते है, Non Countable है, Uncountable है, Milk, Uncountable है, अगर सिंगल माना जाएगा, इससे रिलेटीर दो-तीन questions देख लेते हैं इससे sum of water, sum of praN daughters है लेकिn इसे साथ बाटर आगया ये कैशा बाटर क्या है मित्रो ये एक uncountable है जिसमें भी बताया थां अन-countable इसमें उन-countable है मित्रो तो ये singular मान जागी ये singular मान जागी तो मित्रो इसमें age लगेगा बाज लगेगा, age लगेगा मित्रो of वाले सवालों मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं आगर पहली वाले की अधार पहले आपको ये सब लिया गया है बन ओफ, each ओफ, none ओफ every ओफ, any ओफ, neither ओफ, either ओफ यह हमेशा singular मार जाएगे और इसके साथ singular बर्ग का प्रियोग करिया आया है singular बर्ग मतलब age, bar and have इसका प्रियोग किया जाएगा मित्रो और यह चीज अगर आप पहली नौन में दी गई है तो इसको आप प्लूरर मानेंगे और इसमें आप आर, bar और have का प्रियोग करेंगे मित्रो लेकिन केस एक सम के साथ अगर uncountable दी गई हो तो singular माने जाएगे यह exceptional case है मित्रो बताई है मित्रो जो मैंने आपको यह तीनों चीज पढ़ाई है इनके मैं related question आपको बहर बहर बता रहा हूँ मैं अपनी गुरूब देख, भूमी, आईस बर्डकास्टिंग में डालूँगा जो highway messenger में मित्रो आने वाले वीडियोज के लिए अब हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं धन्यवाद